प्रेस्ट बेल आइकन आप इपार्चाला चैनल और नेवर मिस अनदर अपडेट तो वेलकम स्टूडेंट इस फ्रेंच रेविलुशन चैप्टर और क्लास नाइन्थ की हिस्ट्री का पहला चैप्टर है ये और इससे पहले हमने इस वीडियो के दो पार्ट किये हैं ये वीडियो का तीसरा पार्ट है अगर आप वीडियो का तीसरा पार्ट समझना चाते हैं तो प्लीज पार्ट वन और पार्ट टू को जरूर जाकर देखेगा जब ये आप पार्ट थरी समझ पाएंगे तो फ्रेंच रेवलुशन पे हमने सारी बाते काफी कुछ अटेंड कर ली फरस और सेकेंड में आज हम थर्ड के अंदर देखेंगी कैसे हम लोग फ्रांस के अंदर एपसलूट मुनार्की सिस्टम यानि कि राजशाही तंत्र को कैसे खतम करते हैं और फिर उसे गंड तंत्र क तो यह जो टॉपिक हैं आज हमारे पास बने रहेंगे तो अब हम देखते हैं रेवलुशनरी वार यानि कि करांतिकारी वार तो जैसा कि धर्ड पार्ट में आपको बताया गया थे कि फ्रांस के इस्तिति आने वाले वर्षों के अंदर और जदा गंभीर होने वाली थी इस मैप के अंदर आपको दिखाए दे रहा है कि यह हिस्सा फ्रांस का है बाकि यह सारी की सारी उसके नेबरिंग कंटरी है तो एक्शली हुआ क्याता है हुआ यह था है कि लूइस 16 जो थे उनोंने बनाए गए सामिधान जो कभी नैशनल असेंबली में कॉंस्टूशन बनाया गया था उसने लूइस 16 ने उस पर हस्ताक्षर कर दिये और यह बोला कि ठीक है मैं आपके सामिधान को मानने के लिए त तैयार हो गया था और समिधान में लूइस 16 ने इसको मान लिया था लेकिन दिक्कत वली बात यहां पर यह थी कि लूइस 16 ने इन बातों को मान तो लिया था लेकिन उसने परशिया के राजा से सीक्रेट बात कर रही थी परशिया और ऑस्टेरिया के राजा से सीक्रेट बा रही है फ्रांस के अंदर according to constitution देश को चलाया जा रहा है उसको खतम करने के लिए परश्या यहां से अपनी सेना भीजेगी और ऑस्टीरिया अपनी यहां से सेना भीजेगी ताकि फ्रांस के लोग पूरी तरीके से दुबारा से राजा के शाशन के अंडर में आ जाए अब क्य कि सेना तयार है और यहां पर अटाक करने के लिए आएगी क्योंकि यहां पर 1789 की गर्मियों में महां पर होने वली घटना के बारे में सेना को पहली ही बोला गया था कि आपको समर्ग 1789 के अंदर अटाक करना होगा और इससे क्या कहते हैं फ्रांस के अंदर दुबारा से र यार हुए थे तो उसे समय नैशनल असेंबली के लोगों ने क्या कर दिया नैशनल आसेंबली के लोगों ने अप्राल 1972 में पर्शिया न ऑस्तेयरिया इन दोनों के खिलाफ यूद छेयर दिया तो यानि की जो नैशनल इस्मली है वहां के लोगों ने वोड़ करा और यह कहा क अब आस्टेडिया के देशों से क्या करनी चाहिए यह हमें लडाई कर लनी चाहिए अब लडाई करनी पड़ा है तो सिमपल सी बात है यहाँ पर उस टाइम पे सैनिको की जूरुद पड़े गी है नगा तो जब सैनिको की जूरुद पड़ रही थी और जो किंग वहाँ पे रहते हैं उनके खिलाफ यूद शीड़ा जा रहा है पूरे यूरॉप के अंदर लोगों के नेशलिजम की फिलिंग आएगी और फिर लोगों ने क्या कहते हैं बहुत बड़ी मातरा में यूद लड़ा और लोगों ने यूद लड़ते समय बहुत गीत गाए जिसे ने अने उनके जित मार्शलिय जो है इसका संग्या इसको दिया गया और मार्शलिय नाम से इस गाने को फेमस किया गया आपको पता है कि हम लोगों ने भी गाने बहुत बनाए थे वंदे मातर final वंदे मातरा तो य यहान पर फ्रांस की लोग वाल लड़ने जा रहे था ये देशभक्ती गीत आंने इंस्पायर करा था यहान पर जुझा देशभक्ती गीत खाणि जब यह लोग पहली बार गीत को पहते रहे तो उनको कहते हैं गित को गाने के लिए बहुत अच्छी तरीके से जो वहां के कवी है रजिट दी रजिट दी इनका नाम है वहां के कवी है वैसे तो नाम कैसा है रजिट दी शॉट में किताबों के इंदर लिखाओ बाकि ये पूरा नाम है उनका आप देख सकते हैं इन्हो पैरिस की जो कहते हैं सेना थी उन्होंने मार्शले के अंदर इस गाने को गाया था इसका नाम पड़ गया और मार्शले इस अब फ्रांस का एक रास्टे गान है क्यों वेकि उसमें जिसमें युद लड़ा गया था वहां के लोकल लोगों ने इस गाने को गाया और गाने को जब युद जीत गए था उन लोगों ने संगीत करा समारो रचा और यह गाना बहुत फेमस हुआ युद फ्रांस के लोग वहां पर युद जीत गए और युद जीतने के बाद आब आएगी दिक्कत अब यहां पर राजा का शाशन तो खतम होने वाला है अब करांती कारी युद के अंदर युद हो रहे थे जिब ऑस्टेडी और परशिया हमारे परांस के उपर अटाक करने जा रहे थे तो बिचारी जो जनता थी उसमें पुरुच लोग युद के अंदर जा रहे थे लेकिन जो वोमेंस थी मुमिन्स को बिचारों को घर का काम करना पड़ा था रोजी रोटी है घर के जिम्मेदारी है बच्चों के जिम्मेदारी है इन सबी काम के लिए कहते हैं उस समय पे मां की वुमिन्स जो थी उनको ही बिचारों कटनाईों का सामना करना पड़ रहा था और सबसे बुरी बात तो ये थी कि उस समय पर जब 1791 के इंदर समिधान बना था तो उसमें कोई भी political rights ना उसमें women's को नहीं दिया गया था यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो उस समय पर बड़े घरानों के लोग हुआ करते थे यानि के राज में यदि ए खिल लोग हुआ करते थे सिर्फ वही क्या कहते है उसम में सरकारी नीतियों को जानते थे और रिजणा बनाने में उस समय पर काम किया करते थे यानि कि national assembly जो बनी थी यहाँ पर अमीर वर्ग जो थे वो जदाधा थे और यहाँ पर क्या कहते है इन क्लबों के अंदर जैकोबिन क्लब जो था सबसे अच्छा क्लब माना जागा था जो उस समय पे पैरिस के अंदर कॉन्मिट आफ सैंड जैकोबिन के नाम से पढ़ा था वो उस समय पे Paris के अंदर उस समय पे women's को मदद करने के लिए सबसे important aspect उस समय पे देखा गया था यानि कि जिस समय men's youth के ले गए थे women's को घर का काम करना पड़ता था और even उनको कोई political rights भी नहीं थे लेकिन सरकारी नीतियां जो थी वो सिर्फ और सिर्फ उस समय पे राजनेती कलब के द्वारा चलाई जाते थी अब सारे के सारे कलब भरस्ट थे लेकिन उस समय पे सबसे अच्छा कलब जो था जैकुबिन कलब जैकुबिन क्लब जो है वो बाद में जाके और अच्छा बन पाया क्यों? क्योंकि जैकुबिन क्लब का शुरुवाती समय में काम सर्फ यही था कि वो पूरी तरीके से एक ऐसी रिलिजिस बिल्लिंग है जो हमेशा दूसरों के वेलफेर के लिए काम करती है जैकुबिन क्लब अब जैकुबिन क्लब की खास्यत क्या थी? जैकुबिन क्लब के अंदर कुछ मुखे सदस्य हुआ करते थे जो समाज में कम समर्द वरके थे क्योंकि आपने देखा कि नैशनल असेंबली जो बनी उस National Assembly के अंदर बड़े बड़े लोग काम क्या करते थे और गरीब लोगों को तो कुछ पूचा ही नहीं जाता था लेकिन अब यहां पे जो बिचारे चोटे दुकानदार, कारिगर, शूमेकर है ना और उसके बाद यह वाच मेकर है, पेंटर है बहुत सारे ऐसे लोग जो कहते हैं बहुत कम दैनिक जीवन बिताने वाले जिनको लो विजस मिलती है वो सारे के सारे लोग उसमेपे थे और यहां पे मेकसिमीलین राविस फेर जो ऋथा जाकूबिन कलब का हेड था अब जैकुबिन कलब जो है वो कहते हैं उस समय पे जो उनकी पोशाक हुआ करती थी मतलब अब ये उनसे अलग होना चाते हैं और जैकुबिन कलब एक बड़ा वर्ग है जो समय पे गोदी जो कामगार है वो समय पे धारे धार लंबी पतलून पहना करते थे अब धारे धार लंबी पतलून आप देख सकते हैं इन्होंने पहनना शुरू करा ये एक आर्मी ही समझ लीजी क्योंकि उस समय पर राजा के पास एक आर्मी थी और नैशनल एसम्बली के पास एक आर्मी थी पर जो नैशनल एसम्बली के पास आर्मी थी आपने देखा था कि उन लोगों ने युद लड़ा उस समय पर क्या क्या क्याते हैं उन्होंने युद जीता भी लेकिन अब ये जो कम समर्द वर के लोग थे ना ये लोग भी अपनी खुद की अलग से आर्मी बनाना चाते थे लोग क्या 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 थे लंबी पतलून पहना करते थे उनकी एक छवी दिखाता है जिने ये लोग सौकुलात यानि की इंगलिश में सैंड को ट्रोज जो है वो बोला करते हैं लोग इंगलिश के अंदर उस समय पर उसको बोला जाता है कि आपको लाल टोपी पहनने के अलावा ये जो लाल टोपी इनोंने पहन रखी है इनकी जो जिन्स इनकी जो पैंट होती थी वो कहते हैं जूतों से जस्ट थोड़ी उपर हुआ करती थी इनकी अब ये एक तरीक है कि वारियर्स मानली जी उस समय पर जैकोबिन क्लब के अंदर थे अगर मानली जी कि जैकोबिन क्लब के कम समर्द लोगों को कोई प्राब्लम होती है तो उस टाइम पर जैकोबिन क्लब जो है लोगों की रक्षा करेगा अच्छा जैकोबिन क्लब को सौ कुलात कलब भी बोला जाता था सौ कुलात कब इसलिए बोला जाता था ये थोड़ा हिंदी का वर्ड है आप किताबों के इंदर भी देख सकते हैं सौ कुलात का मतलब सैंट कुट्रीज ही है ठीक है इसको क्यों बुलाया जाता था क्योंकि ये लोग बिना गुटने वाले जो है उससे में पर始éch स्पासली adviser पहना करते थे धर्यदार और उससा में पर corner के toby पहना करते थे तो ये सारी की सारी है उससे में पर थी अब हम आते हैं आगे हमारा part बढ़ रहा है हमारा part बढ़ रहा है की कैसे French जो है परशिया से और फ्रांस ने वो लड़ा और स्टीरिया से दो कंट्री से वो लड़ा जिससे वो कहते हैं जीदिया अब जब वो जीद गया वोर तो सिंपल सी बात है राजा के शाशन को खतम करना जरूरी है अब राजा के शाशन को खतम करने का तरीका ये थै कि 10 अगस 1972 को जै ना लिया गया और बाद में उससे विधान सभा के अंदर उसे ख्याद कर दया गया तो यह ऐसा वोर्ड था जिस समय पर राजा वोई तरीके से अब नहीं रहेगा और राजा के खतम होने के बाद अब जो नैशनल इसम्बली पहले बनी थी उस नैशनल इसम्बली के अंदर महिला हो चाए और पुरुष को छोड़के महिला को छोड़के मतलब उनके पास पहले 25 वर्ष यह से जादा उमर के हुआ करते थे ना 25 वर्ष के उनके पास कुछ टैक्स को लेके पहले नैशनल इसम्बली ने कुछ बना रखा था कि आपको नॉर्मल पर्सन के तीन दिन की म जो अधिक आयू के बंदे हैं जिनके पास टेक्स देने के अउकाद भी नहीं है लेकिन वो लोग वोट दे सकते हैं तो यह उस समय पे हुआ और जो है उस समय पे जब इनके लिए चुनाओ हुए नैशनल असेमली के लिए तो उसमय पे मैक्सिमिलन रावे स्वेर जीत गया और जैकुबिन क्लब ने पूरी तरीके से अगस्त सितंबर 21 सितंबर 1792 के दिन एसमली के अंदर राजशाही को खतम कर दिया और फ्रांस को उस समय पे मैक्सिमिलन रावे स्वेर के तहट गंटन तरगोशित कर रहे गया और एसमली का नाम बदल कर नैशनल कन्विंशन रखा गया तो आप देख सकते हैं कि कैसे नैशन असमली बनी थी और आम जनता के प्रती वो सही तरीके से काम नहीं कर रही थी और एक कलब ने कैसे आया और एक कलब जीतने के बाद उसने कैसे अटाक करा और अटाक करने के बाद कैसे फिर उसने इलेक्शन जीते और उसने 21 वरसे कम आ वो आया तो उसने सबसे पहले क्या करा उसने लूइस लूइस सिक्स्टीन को देश द्रो के आरोप में कहते हैं मौत की सजा सुनाई तो 21 जनवरी 1793 के दिन उसने प्लेस डेला ऐसी एक जगा है जहां पर सारजनी प्लेस पे उसे मार दे गया मतलब उसका घला कटवा दिया गय ज़ोटीन से और बाद मेरी एंटो मेरी एंटोनेट के साथ बी बाद में यही करा गया उनको 1794 के अंदर उनको भी यह कहते हैं एंट यानी की गलोटीन से उनका गला कटवा दिया गया तो यह था कैसे मैक्सिमिलन रॉवेस फेर आया अब आते हैं रॉवेस फेर की स्टेट पॉलिसी को लेगे जब रावेसफेयर की सरकार आई तो उसने काम क्या करा अब रावेसफेयर की सरकार ने सबसे पहले तो सरकार ने मजदूरी और राशन मास पर अधिकतम सीमा रखने का कानून जारे कर दिया ये बोला कि अब क्या कहते हैं मजदूरी पे और जो राशन रोगों को मिल रहा है उस पे क्या कहते हैं अब जो गौर्मेंट है वो मैकसिमम जो लॉज होगी वो लगाने के लिए शुरुवात कर देगी और दूसरा किसानों से यही कहा गया कि अब आपको जो अनाज है न वो स सफेद आटा जो समय पे सफेद आटा मिलता था उस पर प्रतिबंद दगा दिये और सभी नागरियों को कहा गया कि आपको रोटी जो है वो भूरे गेहों की खाने की जरूद है तो उसके बाद समानता बाशन और या अविवेक्ति की मांग करी गई जो समय पे मैकसिमिलन र रॉवेस्वेर ने सभी चर्चों को बंद करकर वहां पे इमारते बनाए बैरेक्स बना दियो और कारेले बना दियो कि जब कभी इमारते क्या कहते है चर्च के अंडर में हुआ करते थी और लोग को टेक्स देना पड़ता था ये जब की बात है अब यहां पे रीजन आफ टेरर का कहने का मतलब यह है कि जब 1793 से लेके 1794 इस समय का टाइम जो है एक आतन का टाइम क्यों बोला जाता है क्योंकि उस समय पे तीनों स्टेट के लोग क्योंकि मैक्सिमिलन रॉवेस फेर थर्ड स्टेट के कम एजुकेटिड लोग लोग उन सभी के साथ उनका सहयोग लेके आगे बढ़ा था लेकिन उसने जैसे ही उसको सरकार में लाया गया उसने बहुत कटिन पॉलिसिस बनानी चालू कर दी उसने जितने भी रहीस लोग है पादरी लोग है उनको ये कहा गया कि जो भी करांती के खिलाफ आएगा ना उसको गिरफतार कर लिया जाएगा ग और मैकसिमिलन रावे स्फेर इसी वज़े से उस समय पे आतंका टाइम उसे कहा गया था अच्छा ये गलोटीन होता क्या है एक्सली गलोटीन जो है ना ये दो खंबो के बीच कहते हैं लड़की एक मशीन आपको दिखाई दे रही है दो खंबो के बीच ये मशीन यहाँ प रावे स्फेर ने अपने नीती के तहट बिल्कुल सकत रहा तो सिंपल से बाते मैकसिमिलन रावे स्फेर के साथ के लोगों ने भी कहा कि हमें भाई थोड़ा से और मॉडनाइज होने की जरूत है अगर हम ऐसे ही हार्ड पॉलिसे लोगों के लिए लाते रहेंगे तो सिंप को ही बाद में किसी कारणवर्ष उनको अरेस्ट कर दिया गया और बाद में उनको ही मरवा दिया गया और उनका गला जो है गलोटिन से कटवा दिया गया तो जुलाई 1794 तक यहां पर इनका भी टाइम पीरड खतम नैशनल कंविंशन भी खतम हो चुका था अब आते हैं निर्देशी का सरकार का नाम है जिसने फ्रांसेसी करांती के अंतिम चरन के दरान फ्रांस पर शाषन किया था और इसने दो नॉमबर आपने देखा कि अभी उसको मरवा दिया गया उसके दो नॉमबर से लेके 10 नॉमबर 1799 तक 4 साल था कि इन लोगों ने फ्रांस के उपर कि यहाँ पर अधिक से अधिक ब्रस्ट होने लग गया था और फ्रांस के अंदर सेने निताओं जो थी उसमें क्या कहते हैं फिर उसकी सेने निताओं की व्रिदी होने लगे थी जिसमें से एक मैकसिमिलन रौविस स्फेर को हटाने के बाद नैपोलिन बोना पाठाया था ए या काउंसलर बोले जीए उसने आपको हेड बना दिया और नई सरकार के स्थापना करी उसने जब अपने आपको प्रामर्श धाता बनाया तो उसके बाद में इसने आपको अपने आपको समराठ भी गोशित कर लिया तो नैपोलिन की एंट्री होती है नैपोलिन की एंट्र के अड़वाइज देने वाला बंदा लेकिन उसने 1804 के अंदर क्या कहते हैं बहुत से रूल्स बदले और ये सभी रूल्स में सबसे अलग क्यों था क्योंकि आपने देखा था कि इसने अपने आपको वो समय फरांस का मेकर बोला इसने कहा कि अगर मैं फ्रांस के अंदर मॉर्टिनाइज लेके आ रहा हूं तो वक्ती मैं ही हूँ क्यों कि इस वक्ती नहीं उस टाइम पर 1804 के अंदर नागरिक सही था लेके आया जिसमें ये बोला है कि जनम के अधिकार पर किसी को विशेश अधिकार प्राप्त नहीं होगा सभी नागरीगों को उस समय पर संपत्ती का अधिकार होगा और उस समय पर सामंती विवस्ता जो जिसमें किसानों को जबरदस्ती काम करना पड़ता था वो नहीं होगा दूसरा उसने भैतर परिवान और संचार की विवस्ताओं को बहुत अच्छा करा ये सारे उसके positive point है जो किसी राजा ने आज तक French Revolution के अंदर नहीं करते चाहे हम Louis 16 की बात बोले चाहे हम उस समय पे National Assembly के अंदर चाहे हम National Convention के दर मैकसिमिलन राविस्फिर की बात बोलें वो सब नहीं किया गया था अब जो नैपॉलिन की अच्छी बाते थी कई नैपॉलिन की बुरी बाते भी थी उसने अपने आपको फ्रांस की territories को और बढ़ाने के लिए अपने आपको और छेत्रों तक पहुचाने के लिए उसने हैवी टेक्स लगाने चालू कर दिये उसने प्रेस के उपर सैंचेशिप लगा दी कि अगर फ्रेस के अंदर उसके खिलाब कुछ चापा जाएगा तो सामने वाले वेक्ति को बहुत उस पे हास्ट रेटी लगाई जाएगी और उसको सैने बलगे थूरू उसको मरवा दिया जाएगा और जबरदस्ती वहां के नार्मल परसन को बोला गया कि आपको सेना के अंदर भरती होना है दूसरा इसने स्लेव जो कभी खतम कर दी गई थी नैशनल असेम्बली के थूरू सलेवरी सिस्टम इसे बोलते हैं उस सिस्टम को नैपोलियन बोनापार्ट ने दुबारा से री इंटिड्यूस कर दिया तो वो बहुत बड़ी बाते हैं उसने री डू कर दिया नहीं कि दुबारा से स्टार्ट कर दिया उसे स्टार्ट कर दिया तो ये सारे उसके बुरे काम है इस इस अबार दा नैपोलियन बोनापार्ट 1815 तक उसने राज करा था और बाद में फिर आगे की कहानी मैं आपको बताना चाहूँगा कि परशिया और उस्टेरिया और रशिया इन तीनों ने मिलकर इस पर अटाक कर दिया था इसके बारे में आप तैंथ क्लास के हिस्ट्री में ज़दा अची तरीके से पढ़ेंगे इस वीडियो के पार्ट में जए इतना ही है आगे मिलते हैं तो यह पार्ट चाला की टीम से आप सभी को यही रिक्वेस्ट है कि आप इन सभी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और कोशिच करें कि आप दूसरों को शेर करवाने के लिए बोले क्योंकि आप जितना वीडियो को शेर करेंगे उतना ही हम और लोगों की मदद कर पाएंगे क्योंकि पढ़ेगा इंडिया जभी बढ़ेगा इंडिया तो वीडियो के लास्ट में वीडियो को एंड तक देखने के लिए चानल को सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जै हिन जै भारत